नमस्कार मित्रों, हार्दिक अभिनंदन करता हूं मैं आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी में। आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे बीटीसी या DElEd first semester का जो री एग्जाम होने जा रहा है संस्कृत का, आपका जो 24 मई को होगा, उसके संदर्भ में उसको लेकर के कुछ क्वेश्चंस के बारे में आज हम बात करेंगे अपने इस वीडियो में। तो इसके पहले भी जो मैंने मॉडल पेपर बनाया था, अगर मैं बात करूं तो आप उसको ध्यान से पढ़िए, बिल्कुल काफ़ी कुछ उसी से पूछा जाएगा आपका, ठीक है। जो गलती हुई थी पिछले उसमें जो है एग्ज़ाम के उसमें, वो यही था कि आपका आउट ऑफ कोर्स था। तो जब आउट ऑफ कोर्स होगा तो फिर तो मॉडल पेपर भी आपका जो है आप, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग बना था, वो तो आउट ऑफ कोर्स था नहीं। तो आप उसको पढ़िए, मॉडल पेपर को ध्यान से पढ़िए। मैं सारे लिंक्स यहाँ पर आपको आई बटन यहाँ डिस्प्ले होगा इस साइड में, ठीक है, राइट से आई बटन में भी मैं दे दूंगा उसका लिंक। बाद में जब आपका वीडियो खत्म होगा, वीडियो पूरा देखिए, वीडियो खत्म होगा तो वहां पर आपको देखने को मिलेगा, मिल जाएगा जो है जो मॉडल पेपर्स है, मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा उनकी लिंक। आप मॉडल पेपर्स को लगाइए, ठीक है, या फिर आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख लीजिएगा जो है जो first semester model paper question paper में मॉडल पेपर मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है, उसमें आप चेक करिएगा, वहां से पढ़िए। फिलहाल इस वीडियो में अगर मैं बात करूं जो है तो मैं संस्कृत में जो अनुवाद आता है आपका, कहने का मतलब आपके तीन नंबर के पूछे ही पूछे मिनिमम जाते हैं, ठीक है। अति लघु में आपसे पूछ लेता है, आपके लघु में दो नंबर का आता ही आता है कि आप चार शब्द या पांच दे देंगे, उनका जो है संस्कृत में अनुवाद कीजिए। तो इसमें बात करेंगे अनुवाद को लेकर के, साथ में देखेंगे कुछ आसपास की जो चीजें हैं उनका संस्कृत के आ, में नाम। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये चीजें फिक्स हैं, पक्की हैं आपकी कि आप आ, आपके एग्जाम में आनी ही आनी है, तो इनको आप ध्यान से पढ़िए। सबसे पहले इसमें देखते हैं हम, आ, जैसे इसमें लिखा है संस्कृत में अनुवाद के नियम, तो कुछ नियम है उनको लेकर के हमको चलना पड़ेगा। आप नियमों को एक ध्यान से जरूर देखिए, ध्यान से जरूर पढ़िए, उसके बाद ही आप अनुवाद करने में सक्षम हो पाएंगे। आप रट के इतना कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले पुरुषों की पहचान होनी जरूरी है इसमें। जैसे कि तीन पुरुष होते हैं, प्रथम पुरुष, अन्य पुरुष, मध्यम पुरुष, जिसको अन्य पुरुष भी बोलते हैं प्रथम को, मध्यम और उत्तम पुरुष होता है। तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन की बात, ठीक है। अगर मैं लिंग की बात करूं तो तीन लिंग देखने को मिलता है, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसक लिंग की। आ, आ, तीन लिंग हो गए। कर्ता की पहचान करना जरूरी है। फिर लिखा है कि कर्ता के अनुसार क्रिया का प्रयोग करना जरूरी है, ठीक है। अभी मैं बताऊंगा कि किस तरीके से आप इसकी ये वीडियोस मैं पहले भी बता चुका हूं, बस एक मैं रिवीजन करवा रहा हूं आप सभी के उसमें जो है कि आप फिर से जो है इसको एक बार देख लें। कर्ता के अनुसार क्रिया का प्रयोग होना जरूरी है। अगर क्रिया के काल का बोध कराने हेतु पांच लकारों का प्रयोग आ, किस तरीके से करते हैं वो भी आप जानें। ध्यान रहे, जैसे इसमें लिखा है लट लकार वर्तमान काल, लंग लकार है भूतकाल, लृट लकार भविष्यत काल होता है, लोट लकार आज्ञा के अर्थ में और विधिलिंग लकार चाहिए के अर्थ में। तो आपके पेपर में ये भी पूछा गया है कि लिट लकार को हिंदी में क्या बोलते हैं, तो भविष्यत काल, ये भी आप ध्यान दीजिए इसमें, ये भी ध्यान से पढ़िए। जैसे मैंने बोला वह पढ़ता है, तो आपके अगर आपको दे दिया गया वह पढ़ता है या उसने पढ़ा, तो आप क्या करेंगे, उसने पढ़ा तो पढ़ा सबसे पहले आप पहचानिए कि किस काल का है ये। जब पढ़ा है यानी कि वो पढ़ चुका है, यानी वो बात कर रहा है पास्ट के बारे में, यानी भूतकाल के बारे में बात कर रहा है, तो लंग लकार होगा। उसे पढ़ना चाहिए, जब चाहिए की बात हो जाएगी तो आप विधिलिंग लकार के जो उसमें शब्द धातु रूप चलते हैं आप उनका प्रयोग करेंगे। ध्यान रहे यही सब मेन चीजें हैं। ऐसा ना हो कि आप जो है लट लकार या लंग लकार या लट लकार के धातु रूप को जो है उसमें चला दे। तो आप जब चाहिए के अर्थ में आए या कुछ भी इस तरीके से आपको दिखाई दे तो उसको आप उसका विशेष ध्यान रखें वहां पे, ठीक है। तो जैसे अब बात करते हैं, ये तो सारी चीजें हो गई आपकी लकार के प्रयोग और उसके अर्थ में। यहाँ पे लिखा हुआ है, इससे सातवां पॉइंट इसमें लिखा है कि जिस पुरुष व वचन में कर्ता होगा क्रिया भी उसी पुरुष व वचन में होगी, इसका भी विशेष ध्यान रहे, ठीक है। विभक्ति कारक और उनके चिन्हों की जानकारी, तो जैसे ये मैंने बताया था विभक्ति कारक और चिन्ह को लेकर के कि कर्ता ने कर्म को करण से यहाँ पर सहायतार्थ के अर्थ में है और या के द्वारा संप्रदान के लिए अपादान से अलग होने के अर्थ में, संबंध में आपका काकी के रारी रे नानी ने करके आएगा, अधिकरण में मे पर पे और संबोधन में हे ओ अरी ओ, ठीक है। तो ये चीजें तो आपको देखने को मिलेंगी ही मिलेंगी। अब जब आप अनुवाद कर रहे होते हैं तो आपको धातु रूप जो है सबसे पहले आना जरूरी है, ठीक है। अब कई लोग बोलते हैं सर ट्रिक बताइए, अब उसमें ऐसा कुछ भी ट्रिक नहीं है, हो सकता है काफी लोग बताते हैं लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो जो है आ, काम करता होगा सारे केसेस में। तो आप अभ्यास करिए, आपको आएगा, ठीक है। अब जैसे मैंने बोला गम धातु है जो है यहाँ पर जाना, तो आप गम धातु में आपको पता होना चाहिए, जैसे यहाँ पर मैंने लट लगा जो है भविष्य काल का लिखा हुआ है, तो इसमें किस तरीके से पठिष्यति पठिष्यतः पठिष्यन्ति, अगर पठ धातु के बारे में मैं बोल रहा हूँ, गम है तो गमिष्यति गमिष्यतः गमिष्यन्ति गमिष्यसि गमिष्यथः गमिष्यथ और गमिष्यामि गमिष्यावः गमिष्यामः, ठीक है, ये कटा हुआ है। तो इस तरीके से धातु रूप आपको पढ़ने पड़ेंगे। जब आपका लोट लकार है तो वो उसके हिसाब से होगा। जैसे यहाँ पर जो है पठ धातु लिखा हुआ है, देख लीजिए यहाँ पे, तो पठ धातु में पठति पठता पठंती। अब इसका यूज कैसे होता है, जैसे मैंने बोला वह पढ़ता है, वह पढ़ता है, तातीते पहचान है आपका वर्तमान काल का, तो आपको तुरंत समझ में आ गया कि लट लकार वर्तमान काल की बात कर रहा है, धातु है पठ धातु। तो आप तुरंत क्या करेंगे, रिकॉल करेंगे अपने आप को कि हम धातु रूप में कैसे पढ़े थे जो है वर्तमान काल में पठ को लेकर के। तो बस पठति पठता पठंती करेंगे। जब पठति है वह पढ़ता है तो वह आपका जो है प्रथम उसमें आएगा, तो आपका सह पठति इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। मैं पढ़ता हूं तो वहां पठामी हो जाएगा। तो उसी के हिसाब से आपको लेकर के चलना है। अगर उसने दे दिया कि उसने पढ़ा तो ये अपठत वाले उसमें चला जाएगा, कहने का मतलब है आपका जो है ये लंग लकार में यानी भूतकाल की आप बात कर रहे हैं, आप उसमें चले जाएंगे, ठीक है। और सबसे बड़ी बात जो है ये मैंने आपको बताई थी यहाँ पर, ठीक है, कि यहाँ पर लिखा है पुरुष और वचन संख्या, मतलब किस तरीके से पुरुष क्या होते हैं, संख्या क्या होते हैं, वीडियोस में बता चुका हूं मैं ऑलरेडी इसके बारे में। तो सबसे पहले है क्या, आप किस तरीके से इसको पढ़ते हैं, यहाँ आप नीचे से लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पर बस फर्स्ट सेकंड थर्ड पर्सन करके लिखा हुआ है। आप जब अनुवाद करेंगे तो कुछ इस, कुछ इस तरीके से होता है कि सह सह तौते त्वम युवाम यूयम और अहम आवाम वयम, आप कुछ इस तरीके से लेकर के चलेंगे, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रहे, उसने बोला कि वह दोनों पढ़ती हैं, मैंने क्या बोला, वह दोनों पढ़ती हैं, तो ध्यान रहे जब पढ़ती हैं यानी यहाँ पर स्त्रीलिंग की बात हो रही है तो आप वहां पर तौ के बजाय आप ते लगाएंगे। ऐसा नहीं कि साह तौ ते आप चले गए, ये तो सब पुल्लिंग की बात कर रहा है, यहाँ पर ये जो है पुल्लिंग की बात कर रहा है, ये भी पुल्लिंग की बात कर रहा है, ही लिखा हुआ है, देख लीजिए। जब नपुंसक, जब आपका स्त्रीलिंग में आएगा तो तुरंत चेंज हो जाएगा आपका, सा ते ताह हो जाएगा। मैंने बोला वह दोनों पढ़ती हैं तो आप ते लिखेंगे वहां पे, ठीक है। जब मैंने बोला कि आ, दो वृक्ष या दो वृक्ष से आ, पत्ते गिरते हैं या वृक्ष से पत्ते गिरते हैं तो नपुंसक लिंग वाले में चला जाएगा, ठीक है। तो आप जैसे मैंने बोला दो फल, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है दो फल, तो आप दो फल को ते करके लिखेंगे उसमें, ठीक है, वो आपका तौ नहीं होगा। वैसे ये ते ते दोनों हो हैं जो है इसमें, लेकिन आप तौ नहीं लिखेंगे। ध्यान रहे इन जो आपके लिंगों का ध्यान है वो विशेषतः ध्यान रखें इनका कि पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है या नपुंसक लिंग है, ठीक है। आपके निर्जीव के उसमें बात की जा रही है तो वो सारी चीजें नपुंसक लिंग है उसमें आ रही हैं, तो उनको भी आप विशेष ध्यान रखें। तो ये तो एक टेबल है जो मैं बता चुका हूं, इसको भी आप बहुत अच्छी तरीके से इसको ध्यान रखें। यही मेन चीज है आपका जब अनुवाद करेंगे आप। सह तौते स्त्रीलिंग में होता है सा ते ताह, पुल और नपुंसकलिंग में होता है तत ते तानी, ठीक है। और जब मैं बात करूं जो है आपका मध्यम पुरुष यानी ये सेकंड पर्सन में लिखा हुआ है त्वम युवाम यूयम, ध्यान रहे त्वम तुम तुम दोनों है तो आप युवाम लिखेंगे, तुम लोग हैं या तुम सब हैं तो आप यूयम लिखेंगे। मैं बात कर रहा हूं फर्स्ट पर्सन की अब जो है तो इसमें आप लिखेंगे मैं, अहम, उसके बाद आवाम वयम, मैं, हम दोनों, हम लोग, वयम, ठीक है। तो ये आप उसमें विशेष ध्यान रखें। अब रही बात जो है कि अनुवाद करते कैसे हैं, तो मैंने दो तीन वीडियो में जो है काफी कुछ लगभग पचास से साठ शब्दों का अनुवाद मैंने बताया था, ठीक है। उसमें काफी कुछ जो है अनुवाद है उनका भी मैं लिंक दे दूंगा, आप उनको वहां से पढ़िए। ये तो हो गई रूल्स की बात जो आप विशेषता ध्यान रखेंगे इनका, ठीक है। और वो अनुवाद आप करिए, अभी आपके पास कल पूरा दिन का टाइम है, ठीक है, बहुत टाइम है अभी, अगर आप अगर आप मान के चलें तो, ठीक है। आप काफी दिनों से पढ़ भी रहे हैं, बस उसको आप रिवाइज करिए, इन रूल्स को पढ़ रहे हैं आप फिर से रिकॉल करिए और उन जो मैंने वहां पर बताया उनको स्वतः करने की कोशिश करिए, ठीक है। ये तो अस धातु वाली बात हो गई, आप इसको भी देख सकते हैं जो है। तो ये तो बात हो गई जो है संस्कृत अनुवाद को लेकर के। आपको कोई भी दिक्कत है तो बताइएगा, कल मैं वीडियोज में और कुछ बताने की कोशिश करूंगा। तो देख लेते हैं कुछ यहाँ पे जो है आसपास की वस्तुएं, और ध्यान रहे ये आपके जो है 2015-16 से पूछे गए हैं, उन्हीं के हल हैं, बिल्कुल इसको रट लीजिए एक तरीके से, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर पूछा सा पूछा था जो है कि कुत्ता कुत्ता जो है उसको संस्कृत में क्या बोलते हैं और आगे करके है, तो कुत्ता को कुकुरा बोलते हैं। गाय आपका धेनु गौ भी होता है, सेब है तो सेवम हो जाएगा, अनार का दाड़िमम होता है, कौआ का काका होता है, मोर का मयूरा, हंस का होता है मराला, ये वैसे मराला है, ठीक है, यहाँ पर गराला नहीं मराला होगा। उसके बाद अगर बात की जाए तोता के उसमें तो कीरा है आपका, शुका होता है, ठीक है।
अगर आगे मैं बात करूँ, इसमें ये लिखा है संस्कृत में चार पशुओं के नाम, तो घोड़ा अश्वः होता है, अरवन भी बोलते हैं। पूछा था आपसे कि अरवन का हिंदी मतलब क्या होता है, तो वो घोड़ा होता है। गधा का गर्दवाह, बकरा अजह हो जाएगा, भैंस का महिषी ही है आपका, ठीक है। आगे अगर हम बात करें इसमें जो है तो यहाँ पर है आ, पांच वस्तुओं, पशुओं और पक्षियों का नाम जो है संस्कृत में आपको बताना है इसमें। तो जैसे आप वस्तु, पशु, पक्षी पूछा है तो आप इसमें कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे कोयल मैंने कोकिला लिख दिया जो है, कोकिला। हिरण का मृगा है, बकरी का अजा हो गया आपका, ठीक है। और यहाँ पर पेड़ का आपका वृक्ष है, लड्डू आपका मोदका हो गया, तो ये आप उसमें लिख सकते हैं, ठीक है। आगे अगर मैं बात करूँ जो है, जैसे यहाँ पर लिखा है नकुला नकुला कीरा अरवन, ये देखिए यहाँ पर पूछा गया था 2015 में, इसका मतलब हिंदी। तो नकुला का नेवला हो गया, कीरा का आपका तोता होता है, अरवन मतलब घोड़ा होता है, लूता मतलब होता है चींटी या मकड़ी। और यहाँ पर असंदिका में से भी पूछा है, ठीक है। तो असंदिका भी मतलब पूछा है, असंदिका मतलब वही जो बैठकी एक तरीके से होती है, जिसको जो है आ, बोलते हैं, अगर आप कुर्सी बोल देंगे जो है तो वो मतलब होगा इसका, ठीक है। ये भी आपका पूछा गया। आगे इसमें अगर मैं बात करूं जो है फिर से वही मराला करके लिखा हुआ यहाँ पर देखिए, गराला नहीं वो मराला ही था, ठीक है। ये यहाँ पर मराला का हिंदी मतलब पूछा है, जैसे मैना है, सारिका है, शशका है, तो सबका हिंदी मतलब शशका आपका खरगोश, सारिका मतलब मैना, मराला हंस या बत्तख होता है। फलों के नाम देख लीजिए, यहाँ पर लिखे हैं जो है कुछ, ये भी आप जो है एक तरीके से रिवाइज कर लीजिए इसको। अंगूरा द्राक्षा होता कर, ककड़ी आपका, करकटिका सेब है सेवम, तरबूज का कलिंदम हो गया, सिंगाड़ा जैसे श्रृंगाटक, खरबूजा है तो खरबूजम खरबूजम हो गया, बेर का आपका बदरी फलम बोलते हैं आप, केला को कदली फलम बोलते हैं, कमरख का कमरक्षम बोलते हैं। ये जो मैं बता रहा हूँ ये जितने भी हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इनको आप विशेषता ध्यान रखिए। तो फिलहाल मित्रों इस वीडियो में हम यहीं पर रुकते हैं। आप अनुवाद आप अच्छी तरीके से करिए, जो आपका फिक्स है कि वो चीज़ पूछी जाएगी, ठीक है। आगे आ, कल अभी मैं वीडियो इस पर बनाऊंगा और आपको जो है जो और इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसके भी बारे आ, उसके बारे में भी जो है आ, जानने की कोशिश करेंगे कल। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।